हेलो दोस्तों, आज हम आपके साथ बहुत ही टेस्टी और हेल्दी एक ब्रेकफास्ट की recipe लेकर आए हैं। झटपट इसे हम बनाकर रेडी करेंगे और ये बहुत ही खाने में लाजवाब होता है और सब्जियों से भरपूर होता है। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने एक बाउल के अंदर एक कप सूजी ले ली है। सूजी को हमने छान लिया है। ये रेगुलर सूजी है जो नॉर्मल हम घर में यूज़ करते हैं। और यहाँ पे वन फोर्थ कप हमने बेसन लिया है। बेसन यहाँ पे बाइंडिंग देगा और टेस्ट को भी बढ़ा देगा। एक गाजर को मैंने अच्छी तरह ग्रेट कर लिया है। एक गाजर ली है हमने, उसको ग्रेट करके इसके अंदर डाल दिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे एक कटा हुआ प्याज और अब इसके अंदर हम डाल देते हैं एक कटी हुई शिमला मिर्च। सब्जियां आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे एक अदरक का टुकड़ा डाल देते हैं कटा हुआ और यहाँ पे हरी मिर्च को बिल्कुल बारीक चॉप करके डालना है। अगर बच्चे हैं तो आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप ग्रीन चिली को स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे हमने हरा धनिया डाल दिया है काफ़ी सारा। तो सब्जियों की मात्रा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग सब्जियां ले सकते हैं। यहाँ पे एक कप दही लिया है मैंने फ्रेश, उसको इसके अंदर डाल दिया है। और यहाँ पे एक छोटा चम्मच जीरा लिया है। यहाँ पे हम डाल देंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे, एक छोटा चम्मच हमने डाला है। और अब हमने इन सभी सामान को अच्छी तरह मिक्स करना है। अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। पानी थोड़ा थोड़ा डालते हुए मिक्स करेंगे, जितना पानी की ज़रूरत होगी उतना ही डालेंगे, एकदम से पहले नहीं डालना है आपने। कई बार ऐसा होता है कि दही हमारा ज़्यादा पतला होता है तो पानी कम लगता है। तो देखिए मैंने थोड़ा सा पानी डालते हुए इसको मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे ये हमारा बैटर बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो गया है। ऐसा ही हमें थिक सा बैटर चाहिए, बहुत पतला बैटर हमने नहीं करना है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे बेकिंग सोडा। मैंने आधा चम्मच के करीब बेकिंग सोडा डाला है इसके अंदर। आप बेकिंग पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं। और हमने इसको मिक्स कर लिया है। तो चलिए इससे ब्रेकफास्ट अब बनाना हम शुरू करते हैं। पाँच मिनट के लिए आप इसे छोड़ दीजिए, उसके बाद बनाइए। तो यहाँ पे ब्रेकफास्ट बनाने के लिए हमने पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। पैन अच्छी तरह गर्म हो गया है। इसके अंदर ऑयल हमने बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, हल्का सा इसको ग्रीस करना है। बिल्कुल थोड़े से ऑयल से ग्रीस करते हुए हम इसके अंदर स्प्रेड कर देंगे एक चम्मच बैटर। बैटर को मैं थोड़ा पतला ही फैलाऊंगी क्योंकि अभी हमने इसके अंदर सोडा भी डाला है तो उससे थोड़ा ये फूल जाएगा और अच्छी तरह फ्लफी सा बनेगा। तो इस तरह मैंने पतला सा इसको फैला दिया है। अब हम इसे ढक देंगे, एक से दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएंगे ताकि ये एक साइड से क्रिस्प हो जाए। ऑयल का यूज़ मैं बहुत ज़्यादा नहीं कर रही हूँ, हेल्दी वे से बना रहे हैं और इसको हम कम तेल में ही बनाएंगे। तो ये देखिए एक साइड से ये थोड़ा पक चुका है और बिल्कुल हल्का सा ऑयल हम ऊपर की तरफ डाल देते हैं, बिल्कुल दो से चार बूंदें, ज़्यादा नहीं डालना है। और अब इसे हम टर्न कर देंगे। टर्न करने से पहले हल्का सा ऑयल ज़रूर डाल दीजिएगा, तभी ये दूसरी साइड से अच्छा सा कलर लेगा। वैसे ही हमने दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसको दूसरी साइड से भी कुक कर लेना है और उसके बाद आप देखिएगा बहुत ही टेस्टी ये ब्रेकफास्ट हमारा बनकर रेडी हो जाएगा। इसी तरह हमने सारे अपने चीले कह लीजिए, चाहे पैनकेक्स कह लीजिए, बना लेंगे इसको, बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो लीजिए मैंने सारे इसी तरह बना लिए हैं। अब हम इन्हें सर्व करेंगे। मैंने इसे मूंगफली की चटनी के साथ सर्व किया है। आप इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कैसे भी टमाटो केचप के साथ या ग्रीन चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। मूंगफली की चटनी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। आप देखिए कितने फ्लफ़ी, कितने शानदार ये हमारे चीले बनकर रेडी हो गए हैं और सब्जियों से भरपूर हैं। जैसे बच्चे सब्जियाँ खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप उनके लिए बनाइए और उनके लिए बहुत ही ये हेल्दी होगा और टेस्टी भी होगा। तो लीजिए एक बाइट आपके लिए है, आप एंजॉय कीजिए और आपको ये recipe कैसी लगी है आप हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम किसी नई recipe के साथ मिलते हैं और आप हमारे चैनल को एक बार विजिट करके देखिएगा, वहाँ पे आपको बहुत सारी रेसिपीज़ मिलेंगी। Thank you for watching.